हेलो दोस्तो दिल के गहराई से आप लोगों का स्वागत करता हूँ यहाँ पर आज हम डिसकस करेंगे एक केमिकल बोहम के बारे में जो जिस दिन फटेगा न तो दूर दूर तक धमा दका जाएगा और सभी लोगों का ध्यान इधर ही जाएगा ये मेरे हांसे कैसे चूट गय और उस कंपनी का नाम है बेस्ट एग्रो लाइफ लिमिटेड जो केवल 8.93 रुपीज में ही देखने को मिल रहा है और 3% का गिरावट भी है गिरावट है खुसी की बात है लोग बोलेंगे सेर आप तो उल्टा बोल रहे हो स्टॉक गिर रहा है और खुसी की बात है स्टॉ को और मांग लिजे कि स्टॉक अगर थोड़ा बहुत गिर गया तो और डिसकाउंट है और जिस दिन भागेगा ना तो लगबख सोनी पर सुहागा हो जागा रिटेन तो जितने लोग भूल जाएंगे मुझे तो पता है कि उन बहुत चादा पस्ताने वाले हैं क्योंकि वो ब्रांडिट कंपनी में शले जाते हैं जहां पर हजार रुपय के टीसेट मिलती है तो लोग बोलेंगो भाई हजार रुपय के टीसेट है सो रुपय कम कर दो सो रुपय कम कर दो यही चीज होती है जहां पर कम मिलता है यहां पर फ्री मिलता हुआ भाव देखिया आ जाते ह तो stock 27% गिरा हुआ अब जादा नहीं अब जादा गिरावाट नहीं होने वाला कुछ बड़ा हो जाएगा यहाँ यह company agrochemical के लिए काम करती है जिसमें इस देखो कुछ fundamental भी देख लेते हैं 5% company का market share है कि इसमें agrochemical है company आते आते हैं इंडिया के top 20 के list में सामिल हो चुकी है company का revenue वगरा भी यहाँ पर आपको बताया जारा PVC pipe आपने सुना होगा plastic product आपने सुना होगा PVC pipe वाले company कितना profit करें तो उसके लिए company काम करती है agrochemical तो चली रहा है यहाँ पर उसके साथ साथ यहाँ पर दिखते हैं इनके clients है तो केवल 45% तक कर revenue generate कर लेते हैं केवल 4 clients है सोच लो 45 का 50 बोल देते हैं चलेगा 50% का जो इनका revenue generate होता ना पूरे company का वो केवल 3-4 company हो सही generate कर लेते हैं अगर इनके आने वाले दिनों में client अगर मालेजे 40-50 या 100-200 हो गये ना तब तो भाई लोट्री लग जाएगी UPL जैसे इनके पास player है clients UPR अपने सुना होगा United Force for us जो के लगबं 50-50 की king बनी बैठी है company और इस company का market cap केवल 2,120 करोड का है केवल 2,120 करोड का है तो बहुत छोटी company है और साथ में थोड़ी बहुत ही लेकिन dividend तो जरूर देती है company का return on capital employed return on equity तो देखो जो के लगबं 39.6% 40% 34 34.7 मतलब सोच लो यहाँ पर तो आपको 30-40% का return on capital employed return on equity देखने को मिला share का price 800 रुपे है phase value 10 रुपे है कभी भी यह आपको company एक के मतले 10 share दे सकता है यह खुसकबरी कभी भी आ सकती है कभी भी का मतलब में date और time तो नहीं बता सकता लेकिन हाँ कभी भी आ सकता है और पाटर में company के promoters ने हिस्सेदारी भी और ज्यादा बढ़ाया था 290 2% तक का company पैसा compounding करके दे रही है पिछले 5 सालों से आने वाले 5 सालों तक अगर मन जाने वाले 10 सालों के company ने अगर 300 का ही पैसा compounding करके दिया न तो आप राज़ाब बन जाओगे यहाँ पर और promoters ने द ही हो गया और भी भारत रसायन हो गया यहाँ पर रैलिस इंडिया हो गया यह बहुत सरे लेकिन इससे ज़्यादा return आपको यही देने वाला हर quarter की बात कर लेते हैं तो यह quarter and quarter जहां पर देख लिए जो company 2 करोड प्रॉफिट कर रही थी आज वही company लगबग 20-25 करोड तक का profit कर रही है जिस company का EPS लगबग 2 रुपे के आसपास हुआ करता था उसका EPS लगबग 10-12 रुपे के आसपास होने वाला है तो यही वो company है जो future में काफी ज्यादा grow करने वाली है और chemical तो आपको पता ही है बहुत ज्यादा grow होता है जिसका profit 0 था आज वह लगबग 100 करोड के आसपास पहुंचने वाला 100 करोड जीरो से डारिक 100 करोड तो future के लिए मेरे हिसाब से यह company बहुत ही अच्छा है 5050 के HDFC बजाज यह बड़े-बड़े companyों से बहुत ही अच्छा है आपको कैसे लागा आप देखके बताए क्योंकि मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छा है और आप देख लीजिए अपने financial advisor है एक बार consult जरूर कर लीजिए और चैनल को subscribe करना मत बुलिएगा क्योंकि चैनल को नहीं subscribe करोगे तो कैसे मैं यह सारा important information आप तक पहुंचा पाऊंगा जो चीज़ आपको free में मिल रही है उसको बिलकुल नहीं छोड़ना और like जरूर की जग